जारखन के मुखमंत्री हेमंत सुरेन आज एडी के दफ्तर जाएंगे और जहां पे तकरिबन 200 सवालों का जबाब हो देंगे आपको बतादे कि एडी ने उन्हें पूस्ताज के लिए पिछले दिन नहीं बुलाया था लेकिन हेमंत सुरेन ने समय मांग लिया था उसके बाद आज की जो तारीक के अब्हाद खास है जारगन के लिए क्योंकि एडी आज हेमंत सुरेन से पूस्ताज करने वाली है आपको बताते कि हेमंत सुरेन को लेकर जो पूरी तयारी एडी ने पहनें से कर रखा है तकरिबन 200 जो सवाल है उनके लिष्ट तयार की गई है इडी दफ्तर में इन तमाम सवालों का जवाब इडी के अधिकारी हमंत सुरेन से पूछेंगे आपको बताते हैं कि पूरा मामला साहिब घज से अबाइद खनन से जुड़ा हुआ मामला और इसी मामले में इडी में पूस्ताज के लिए हमंत सुरेन को बुलाई है तब तरह तारीक यानि आज का दिन बहुत खास है आपको बताते हैं कि एक तरफ जारखन के मुक्षमंत्री हमंत सुरेन लगतार इस बात के लिए जो बीजेपी की जो सरकार केंडर में उसके उड़ पर यह आरोप लगा रहे हैं कि जारखन की सरकार को गिराने के लिए तमा काली के दिनों में हमन्सुरेन अपने दिधायकों को लेकर जो राची से बाहर निकले थे और अब हमन्सुरेन आज के इडी से पूसाच के कारवाई के तिक पहले यूपी यानि जमाम जो गठबंधन के नेता है जारखन सरकार में उनके साथ उन्होंने बैठा की और पलपल हमन्सुरेन खुद कई बार मेडिया में लगा चुके हैं उनका सीधे तौर पर काना है कि जारखन सरकार को गिराने की साजी सर रही है और इसके लिए हमन्सुरेन पूरी तैयारी कर रखे हैं आपको बताते हैं कि हमन्सुरेन दो दिन पहले भी जब मीडिया से बाचित करे हमन्सुरेन पहुंचते हैं या नहीं क्या कुछ उनके द्वारा जबाब दिया जाता है इडि के जो अधिकारी होंगे वो क्या कुछ सवाल पूछेंगे आपको बता दे कि खनन से जुड़े हुए मामले में हमन्सुरेन की मुस्किले बढ़ी हुई है और इसके पहले के अंदर दोनों ही जो गठबंदन है बीजेपी और धारखन मुक्ति मोर्चा की पार्टी है जो हमन्सुरेन की पार्टी है उन्स सभी डलों के बीचे आज का दिन व्यहाद खास है क्योंकि आज सबकी निगाहे एडी दफ्तर पर ठीकी रहेगी जहां हमन्सुरेन को जाना ह हाला कि उसके पहले ही यूपिये के जो विधायक है यानि जारखन सरकार में जो सवयोगी है उन्स सबकी जो निगाहे है वो सियम आवास पर ठीकी हुए कि हमन्सुरेन क्या कुछ फैसला लेते हैं सुबह जो दस बजे के बाद यह तवाम पूस्ताश की परक्रिया सुरू हो ये लो मुँ मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुणिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतलब ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाए अपने बिजनेस के ल लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहां इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर आलिशान जिन्दगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सब अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पूर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious lifestyle redefined